नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद है भाई बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे। तो मेरा नाम है शिवम और HomeSciencejunction पर आप सभी का स्वागत है। तो आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं, तो जो DSSSB का हमारा जनरल वाला सेक्शन है उसका Reasoning वाला जो एक टॉपिक है उससे हम आज शुरुआत करने वाले हैं। Reasoning में हम स्टार्ट करेंगे जो टॉपिक वो है DICE pasa। पासे से हम आज स्टार्ट करेंगे। तो और इस क्लास में हम देखने वाले हैं कि पासा होता क्या है, कितने टाइप का होता है और कितने प्रकार के इस पर क्वेश्चन बनते हैं। सारी चीज़ों को हम अच्छे से समझेंगे और अपने उससे रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे, पीवाईक्यू भी करेंगे। आपका जो DICE है इससे आपके एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन बन जाता है, है ना। और एक से दो क्वेश्चन में भी अगर आपके एग्जाम में आया तो आप मात्र चार से पाँच सेकंड में इस प्रश्न का उत्तर कर देंगे। जब हम सारी चीज़ों को समझ लेंगे, इस पर बेस्ड क्वेश्चन करेंगे, तो आप मात्र चार से पाँच सेकंड में अपने प्रश्न का उत्तर देंगे। तो अगर मान ले आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन आया तो वो आपके लिए एक बोनस का काम करेगा। तो अब देखते हैं कि भाई पासा होता क्या है। पासे को समझते हैं DICE. तो DICE क्या होता है आप जानते हैं, आपने देखा है कि DICE होता क्या है। तो DICE आपने लूडो तो खेली होगी ना, जो लूडो में जो DICE यूज़ करते हैं वही होता है वही पासा। जो एक गिट्टी होती है ना प्लास्टिक की, उसी को DICE बोला जाता है। लेकिन इस हमारे जो एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो वो ज़रूरी नहीं है कि हम लूडो के जो DICE है उसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएं। हो सकता है कि हमारे जो DICE है उस पर एक से लेकर छः तक की जो है गिनती अंकित हो। एक मिनट, एक से छः तक की गिनती अंकित हो, एक चार पाँच, है ना। हो सकता है कि उस पर कुछ सिंबल लिखे गए हों, जैसे कि एट द रेट, हैशटैग या फिर रुपए का साइन, है ना। हो सकता है कि उस पर कलर लिखे गए हों, जैसे कि यहाँ पे लिख देगा लाल, यहाँ पे लिख देगा हरा, यहाँ पे पीला। या फिर आपको ऐसे भी दे सकता है कि इस पर ए बी सी डी लिखी गई हो, ए बी सी। तो कुछ भी देकर आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ज़रूरी नहीं है कि लूडो वाली जो DICE है उसमें मतलब एक से छः तक की गिनती ही लिखी हो। हो सकता है कुछ सिंबल लिखकर क्वेश्चन दे दे, हो सकता है कि ये कलर वाले नाम लिख कर दे दे, या फिर ए बी सी डी लिख कर दे दे। तो किसी भी प्रकार से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो DICE हम समझते हैं, DICE में होते हैं छः फलक।
DICE में छह फलक होते हैं, जिसमें कि तीन तो हमारे जो होते हैं वो दिखाई देते हैं और तीन हमें दिखाई नहीं देते। किसी भी DICE को अगर हम पिक्चर की फॉर्म में देखें, इमेज की फॉर्म में देखें, तो उसके हमें तीन ही फलक दिखाई देते हैं और तीन हमेशा छिपे रहते हैं। और हमारे जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है वो भी अपोजिट सरफेस वाला ही क्वेश्चन पूछा जाता है कि हमें जैसे मान लिया ये है तीन छः पाँच लिखे गए हैं, तीन सरफेस हमें दिखाई दे रही हैं, तो हमसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेगा कि भाई तीन के विपरीत में क्या होगा। तो इस पूरे जो चैप्टर में हम यही फाइंड करेंगे कि भाई इसके विपरीत कौन सी सतह होगी, छः के विपरीत कौन सी सतह होगी, पाँच के विपरीत कौन सी सतह होगी, या फिर कोई डॉलर जो रुपए का साइन है, हैशटैग है, एट द रेट है, इसे देकर पूछ लेगा कि भाई एट द रेट के विपरीत में क्या मतलब सतह होगी या कौन सा जो है हमारा सिंबल होगा। तो यही सारी चीज़ें हम पूरे इस चैप्टर में देखने वाले हैं। तो अब समझते हैं हम कि भाई पासा जो है वो कितने प्रकार का होता है। तो पासा हमारे पास दो प्रकार का होता है। कौन कौन सा? पहला है हमारे पास स्टैंडर्ड DICE या फिर मानक पासा। मानक पासा अगर हम हमारे एग्जाम में क्वेश्चन आया मानक पासे से, तो हम उसे पहचानेंगे कैसे कि भाई ये मानक पासा है। तो इसकी पहचान क्या है कि विपरीत फलकों पर संख्याओं का योग सात के बराबर होता है। जो विपरीत फलक हैं या अपोजिट सरफेस हैं उसकी, उनका योग सात के बराबर होता है। जैसे अगर यहाँ पर आ गया छः तो इसके विपरीत होगा एक, यहाँ पे आया पाँच हमारा तो इसके विपरीत होगा दो, और ऐसे ही अगर यहाँ पे आया चार तो उसके विपरीत होगा तीन। ऐसे ही अगर एक आया तो विपरीत छः, दो आया तो विपरीत पाँच, और तीन आया तो विपरीत चार। तो ये होता है हमारा मानक पासा, जिसकी अपोजिट जो सरफेस है उनका जो सम होता है हमेशा सात होता है। अगर ऐसा है तो हम कह देंगे हाँ जी ये एक स्टैंडर्ड DICE है, मानक पासा है। तो ये तो पहचान हुई हमारी स्टैंडर्ड DICE की। अब हमसे जो दूसरा है हमारा वो है जनरल DICE या सामान्य पासा। अब सामान्य पासे की क्या पहचान होगी भाई? जो मानक पासा है इसे तो हमने देख लिया कि विपरीत फलकों का योग सात होता है। अब हमसे कहा जाए कि भाई सामान्य पासे की क्या पहचान है, तो सामान्य पासे की क्या पहचान है वो ये है, जो विपरीत फलकों का योग सात के बराबर नहीं होता तो पासे को सामान्य पासा कहा जाता है। इसके बिल्कुल उल्टा है ना, इसमें तो विपरीत फलकों का योग सात है तो मानक पासा है, और इसमें विपरीत फलकों का योग सात नहीं है तो वो एक सामान्य पासा है। तो आप समझ गए ना। और अगर ये तो हो गया एक कि भाई विपरीत फलकों का योग सात नहीं है तो एक सामान्य पासा है। और किस प्रकार से हम इसे समझ सकते हैं कि जैसे कोई ये DICE है, और इस पे लिखा गया है भैया चार तीन पाँच, ये लिखे गए हैं। तो हम इसे कैसे बताएंगे कि ये मानक पासा है या साधारण पासा है? तो इसे इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि ये एक सामान्य पासा है। अगर जो तीन हमें फलक दिखाई दे रहे हैं उनमें से किसी भी दो का अगर योग सात हो गया तो वो एक सामान्य पासा होता है। अब आप कहेंगे कि भाई ऐसे कैसे पता चला कि अगर इनके सामने वाले जो फलक है उनका योग सात हो गया तो ये एक सामान्य पासा है। तो मैं आपको बता दूं कि जो एक स्टैंडर्ड DICE होती है उसके होता है विपरीत फलकों का योग सात, लेकिन दो विपरीत सतह जो होती हैं DICE में ना तो वो एक साथ दिखाई देंगी आपको, और ऐसा भी नहीं होगा कि दोनों एक साथ छिप जाएं, ना तो दिखाई दे सकती हैं और ना छिप सकती हैं। लेकिन अगर हम यहाँ देख रहे हैं तो ये चार और सात तीन सात ऐड हो गया सात, तो अगर ये विपरीत सतह होती तो ये एक साथ हमें दिखाई नहीं पड़ती, चार के पीछे छुपा होता कहीं तीन, है ना, या तीन के पीछे छुपा होता चार, तो हमें एक साथ दिखाई नहीं देती। तो यहाँ पर हमें एक साथ दिखाई दे रही हैं चार और तीन, जो सात है इनका ऐड, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि ये एक सामान्य पासा है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए कि जो दो विपरीत सतह होती हैं ना तो वो दो एक साथ दिखाई देंगी और ना एक साथ छिपेंगी। अगर दो एक साथ हमें दिखाई दे रही हैं तो वे कभी भी एक दूसरे के विपरीत नहीं होंगी, और ऐसे ही दो अगर एक साथ छिप रही हैं दो सतह तो वो भी एक दूसरे के विपरीत नहीं होंगी। अब आगे देख लेते हैं भाई, जो हमारा DICE है, DICE से कितने प्रकार के क्वेश्चन हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो DICE से हमारे पांच जो हैं, पांच टाइप के क्वेश्चन हमारे एग्जाम में बनते हैं मेनली। कौन कौन से? पहला है टाइप वन, वन फिगर। आपको एक फिगर देकर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो ये होता है हमारा टाइप वन। ये कोई भी आकृति पासे की स्थिति हमें दे देगा और हमसे पूछ लेगा तीन के विपरीत में क्या है, छः के विपरीत में क्या है, पाँच के विपरीत में क्या है। तो पहला टाइप बनता है हमारे पास ये। सेकंड टाइप क्या बनता है हमारे पास भाई, जब हमारे दो आकृति देकर क्वेश्चन पूछा जाए, टू फिगर्स देकर क्वेश्चन पूछा जाए, जैसे कि यहाँ पर ये टू फिगर दे दी और इस पे रिलेटेड क्वेश्चन हमसे पूछ लेगा। तीसरा टाइप क्या बनता है हमारे पास, तीसरा टाइप बनता है कि मोर देन टू, जब पासे की दो से ज़्यादा स्थिति देकर हमसे क्वेश्चन पूछ ले। और ये जो हमें चार जो अलग अलग आकृति दिखाई दे रही हैं ये एक ही पासे की हैं, ऐसा नहीं है कि ये अलग अलग पासा हो, एक ही पासा है उसकी चार अलग अलग हमें जो है पोजीशंस दिखाई गई हैं। जब हम किसी पासे को अलग अलग एंगल से देखा तो हमें कुछ इस प्रकार से दिखाई दिया। तो टाइप थ्री हुआ हमारे पास वो जब हमें दो से ज़्यादा आकृति देकर क्वेश्चन पूछा जाए। टाइप चार क्या है? टाइप चार है ओपन DICE, खुला पासा। जब हम किसी DICE को, जैसे ये वाली है, इसे जब हम खोल देंगे तो कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। तो जो ये हम देख रहे हैं यहाँ पर सिर्फ हमें ना किसी भी आकृति को आप देख लीजिए, सिर्फ तीन ही जो है सतह दिखाई दे रही हैं, तीन सरफेसेस दिखाई दे रहे हैं। तो ये तो हुई हमारे पास बंद DICE, लेकिन खुली जो DICE होती है उसमें हमें छः के छः फलक दिखाई देते हैं, तभी तो वो खुली DICE है या खुला पासा है, तभी तो हम कह रहे हैं ना कि ये खुला पासा है जब हम इस इसके छः के छः फलक देख पा रहे हैं, क्योंकि एक DICE में छः फलक होते हैं। और जो बंद DICE है उसमें केवल हमें तीन दिखाई देते हैं, तीन पीछे छिपे रहते हैं, लेकिन खुला जो DICE है उसमें हम छः के छः फलक देख पाते हैं। तो टाइप चार होता है हमारे पास खुला DICE, ओपन DICE से हमसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। टाइप पाँच क्या है हमारे पास? टाइप पाँच है लैंग्वेज बेस्ड या भाषा आधारित। तो भाषा आधारित प्रश्न हमसे पूछे जाते हैं, ये है हमारे पास टाइप पाँच। तो अब हम देखते हैं कि टाइप जो हमारे पांच देखे हैं इनमें से भी जो टाइप टू है कि भाई टू फिगर जब दो आकृति देकर हमसे क्वेश्चन पूछा जाए तो उसमें भी तीन प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। कौन कौन से? दो फिगर देकर क्वेश्चन पूछा जाए तो पहला तो टाइप बनता है हमारे पास ये वाला नो कॉमन, सेकंड टाइप बनता है हमारे पास ये वन कॉमन, और थर्ड टाइप बनता है हमारे पास ये टू कॉमन। अब ये क्या है भाई, जब हमसे दो फिगर देकर क्वेश्चन पूछा जाए और उसमें कोई भी फलक जो है कॉमन ना हो, कोई भी सतह कॉमन ना हो, जैसे कि यहाँ पर है दो पाँच चार एक तीन छः, तो इनमें कोई भी कॉमन नहीं है, तो ये हुआ हमारा नो कॉमन वाला केस। अब दूसरा क्या है, दूसरा टाइप है हमारे पास वन कॉमन। वन कॉमन में क्या होगा, इनमें से कोई भी एक फलक कॉमन होगी दोनों आकृति में। जैसे कि यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर है चार और यहाँ पर चार कॉमन है, बाकी तीन पाँच एक दो, बाकी और कोई कॉमन नहीं है। तो ये हमारा जो केस होता है वो होता है टू कॉमन वाला। अब जो थर्ड टाइप है हमारा वो है टू कॉमन। अब यहाँ पर होगा दो जो सतह होंगी वो कॉमन होंगी, जैसे यहाँ पर है हमारी दो और पाँच और यहाँ पर भी दो और पाँच, तो दो सतह कॉमन है तो हमारा टाइप होगा थर्ड टू कॉमन। तो दो फिगर वाले में हमारे ये तीन टाइप बनते हैं। तो अब हम एक बार जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं कि अब तक हमने क्या क्या पढ़ा। तो सबसे पहले हमने जाना DICE क्या होती है। DICE की हमारे पास होती हैं छः सतह, जिनमें से हमें तीन दिखाई देती हैं और तीन हमेशा छिपी रहती हैं। उसके बाद में हमने देखा कि भाई DICE कितने प्रकार की होती हैं। तो DICE होती हैं दो प्रकार की, पहली होती है हमारे पास स्टैंडर्ड DICE मानक पासा और दूसरी होती है हमारे पास जनरल DICE या सामान्य पासा। अब हमारे पास मानक पासे की क्या पहचान है, तो उसके जो विपरीत फलक होंगे उनका योग हमेशा सात होगा।
इसी प्रकार से जो सामान्य हमारे पास पासा है उसकी क्या पहचान है? तो सामान्य पासे की हमारी पहचान ये है, जो विपरीत फलक हैं उनका योग कभी भी सात नहीं होगा, और जो अगर जो हमें तीन फलक दिखाई दे रहे हैं उनमें से किसी भी दो का जो योग है अगर वो सात हो गया तब भी वो एक सामान्य पासा होगा। उसके बाद देखा हमने कि हमारे एग्जाम में कितने टाइप के क्वेश्चन बनते हैं DICE से, पासे से कितने प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। तो हमारे पास क्वेश्चन बनते हैं पांच टाइप के। कौन-कौन से? पहला है हमारे पास टाइप कि जब हमारे पास एक आकृति देकर क्वेश्चन पूछा जाए, वन फिगर देकर क्वेश्चन पूछा जाए। दूसरा टाइप बनता है हमारे पास जब टू फिगर्स देकर हमारे पास क्वेश्चन पूछा जाए। टू फिगर वाले में भी तीन टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। कौन-कौन से? पहला वन कॉमन, दूसरा है कि टू कॉमन और तीसरा है थ्री कॉमन। कि जब एक सरफेस कॉमन हो, जब दो सरफेस कॉमन हो और जब एक भी सरफेस कॉमन ना हो। तो दो फिगर्स में हमारे ये तीन प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। तीसरा टाइप क्या था हमारे पास? तीसरा टाइप था वो कि जब हमारे पास दो फिगर्स से ज़्यादा देकर क्वेश्चन पूछा जाए, तीन या चार फिगर्स देकर क्वेश्चन पूछा जाए, लेकिन वो सिर्फ जो है एक ही पासे की अलग-अलग स्थिति होंगी, ऐसा नहीं है कि अलग-अलग DICE हो। तो तीसरा टाइप था हमारे पास ये, जब दो से ज़्यादा आकृति देकर क्वेश्चन पूछा जाए। और फोर्थ टाइप क्या था हमारे पास? तो चौथा टाइप था हमारे पास जब किसी जो है DICE को अगर हम खोल दें तो उससे कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मतलब उसकी छः की छः हमें फलक दिखाई देंगी। तो हमारे पास फोर्थ टाइप था कि ओपन DICE, खुला पासा। और पांचवा जो टाइप था हमारे पास क्या है? पांचवा टाइप है हमारे पास जब भाषा आधारित प्रश्न पूछे जाएं, लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन। तो ये था हमारे पास सारा कि DICE से किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन-कौन से DICE होती है। अब आगे हम समझेंगे कि टाइप वन से लेकर पाँच तक क्वेश्चन करेंगे और सारी चीज़ों का अच्छे से समझेंगे। अब देखते हैं आगे भाई, तो हम स्टार्ट करते हैं टाइप वन से। टाइप वन क्या है हमारे पास? वन फिगर। जब एक फिगर देकर हमसे क्वेश्चन पूछा जाए तो एक फिगर वाला जो क्वेश्चन है उसे हम कैसे सोल्व करेंगे। जैसे ये है तीन पाँच छः और हमसे पूछ ले कि भाई पाँच के अपोजिट में क्या होगा, पाँच है, पाँच के अपोजिट में क्या होगा। तो इस प्रकार की वन फिगर में हम पाँच के अपोजिट कैसे निकालते हैं। तो पाँच के अपोजिट निकालने के लिए भाई हमारे पास क्या-क्या हो सकता है, एक, दो या फिर चार। अब आप कहेंगे कि भाई ऐसे कैसे पता चला कि पाँच के अपोजिट एक दो चार होगा। तो अब मैं बता दूं आपको, मैंने आपको बताया था कि जो दो अपोजिट सरफेस होती हैं ना तो वो एक साथ दिख सकती हैं और ना एक साथ छिप सकती हैं। तो जैसे पाँच के अपोजिट हमसे पूछा गया है तो पाँच के अपोजिट ना तो तीन हो सकता है और ना छः हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि अगर ये अपोजिट होते तो एक साथ दिखाई नहीं देते। मान ले कि पाँच के अपोजिट तीन है, अगर पाँच के अपोजिट तीन है तो वो एक साथ दिखाई नहीं देंगे दोनों हमें, इसके पीछे छुपा हुआ होता। ऐसे ही अगर पाँच के अपोजिट छः मान ले तो ये भी नहीं हो सकता। क्यों? दोनों हमें एक साथ दिखाई नहीं देते, या तो हमें पाँच दिखाई देता या छः दिखाई देता। तो दो सरफेस अपोजिट वाली ना तो एक साथ दिखाई देंगी और ना एक साथ छिपेंगी। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि भाई पाँच के अपोजिट ना तो तीन होगा और ना छः होगा। तो और हो सक क्या सकता है, या तो एक हो सकता है या दो हो सकता है या चार हो सकता है। एग्जाम में आपको देकर बोला जाता है कि भाई किसी भी DICE पर एक से लेकर छः तक की संख्याएं अंकित हैं, ये आपको दिया जाएगा। तो हम अगर एक से छः तक देखें तो पाँच के अपोजिट तो हमसे पूछा गया है, तीन हो नहीं सकता, छः हो नहीं सकता, तो बचे क्या क्या बचे हमारे पास एक दो चार। तो छः वो पाँच के अपोजिट या तो एक हो सकता है या दो हो सकता है या चार हो सकता है, लेकिन हम डेफिनेट नहीं बता सकते कि भाई पाँच के अपोजिट एक होगा या फिर पाँच के अपोजिट दो होगा या पाँच के अपोजिट चार होगा। ये हम कंफर्म नहीं कह सकते, इतना कह सकते हैं कि या तो एक होगा या दो होगा या चार होगा। तो इससे क्या निष्कर्ष निकला? तो इससे निष्कर्ष ये निकला, जो हमारे पास वन फिगर वाले क्वेश्चन होते हैं इसमें हम अपना डेफिनेट आंसर नहीं बता सकते कि पाँच के अपोजिट में क्या आएगा, ये एक हम आंसर डेफिनेट नहीं बता सकते। हम ये तो कह सकते हैं कि भाई एक दो या चार में से कोई एक आएगा, पर ये नहीं कह सकते कि दो ही आएगा या चार ही आएगा। तो वन फिगर वाले क्वेश्चन में हम अपना डेफिनेट आंसर नहीं लगा सकते। अब एग्जाम में आपसे ऑप्शन देकर इससे क्वेश्चन पूछा जाता है तो ऑप्शन में आपको घुमाया जाता है। कैसे? मान लूँ मैं कि यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, यह है हमारे पास ए, ये है बी, ये है सी और डी। तो यहाँ पर ऑप्शन है कि पाँच के अपोजिट में पहले में है कि एक आएगा, दूसरे में अभी दो आएगा, तीसरे में है चार आएगा और चौथे में है हमारे पास can not be determined या आंकड़े अपर्याप्त हैं। ये हमारे पास ऑप्शन है और पाँच के अपोजिट पूछा गया है एक फिगर देकर। तो अब आप इसका आंसर क्या लगाएंगे? तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा डी। अब आप कहेंगे भाई डी कैसे होगा? तो डी ऐसे होगा भाई, हम कंफर्म नहीं बता सकते ना कि एक आएगा, दो आएगा या चार आएगा। ऐसा तो हो सकता है कि एक दो चार इनमें से कोई एक आए, पर कंफर्म नहीं बता सकते, इसलिए हम कंफर्म अपना जो है आंसर टिक नहीं कर सकते। तो हमें करना होगा कि भाई आंकड़े अपर्याप्त हैं या can not be determined, हम पता नहीं लगा सकते। तो ये होगा हमारा आंसर। लेकिन वहीं पर अगर हमसे ऑप्शन ले देकर वो पूछे कि ये है ए, बी सी, ये चार ऑप्शन है। चार ऑप्शन में अब हमसे कह दे कि पाँच के विपरीत में क्या आएगा भैया, तीन आएगा, या फिर पाँच के विपरीत में आएगा छः, या फिर कह दे कि पाँच के विपरीत में आएगा दो, या फिर एक कह दे कि एक दो चार। तो तब हमारा ऑप्शन क्या होगा, तब हमारा ऑप्शन होगा डी। क्यों? तीन और छः तो आ ही नहीं सकते, ये तो कंफर्म है। दो आ सकता है लेकिन हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है कि दो ही आएगा, और आ क्या सकता है एक दो चार ये आ सकता है, तो हम अपना जो ऑप्शन लगाएंगे ये लगाएंगे। और ऐसे ही अगर हमारे एग्जाम में ऑप्शन दिए गए हैं भाई ए बी सी डी, इस बार हमारे पास ऑप्शन है क्या, एक दो चार, none of these, none of these. तो अब हम लगाएंगे ऑप्शन डी। क्यों? हम डेफिनेट नहीं बता सकते, तो इनमें से कोई भी हमारा ऑप्शन हंड्रेड परसेंट सही नहीं है। अगर हमारे पास ये वाला ऑप्शन होता एक दो चार वाला तब तो हम लगा देते, लेकिन जब हमारे पास है नहीं तो तब लगाएंगे हम नन ऑफ these. तो इस प्रकार के क्वेश्चन में आपको ऑप्शन से देखना होता है कि किस प्रकार के ऑप्शन है, उसी के अकॉर्डिंग हमें अपना आंसर टिक करना होता है। तो आपको समझ में आया होगा कि वन फिगर वाले क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाते हैं। अब इस पे रिलेटेड क्वेश्चन देखते हैं। क्या, यदि यह एक मानक पासा है तब तीन के विपरीत क्या होगा? If this is a standard dice then what is opposite to three. तीन के अपोजिट में क्या होगा? और बोला गया है भाई क्या, यह एक मानक पासा है। अब आप इसका आंसर बताइए क्या होगा। तो मानक पासा बोला गया है तो अब तो इसका आंसर आसान है, तीन के अपोजिट में क्या होगा, तीन के अपोजिट में चार होगा। ऑप्शन हमारा बी सही हो गया। कैसे हो गया? मैंने आपको बताया था ना कि मानक पासे की क्या विशेषता होती है। मानक पासे की विशेषता ये होती है कि उसके जितने भी अपोजिट सरफेस हैं उनका जो योग होता है, एडिशन होता है, वो होता है सात। छः के अपोजिट में होगा एक, पाँच के अपोजिट में होगा दो, और ऐसे ही दो के अपोजिट में पाँच। तो तीन के अपोजिट में क्या होगा, चार। ऑप्शन भी सही हो गया। आपको बात ध्यान रखनी है कि मानक पासे के अपोजिट सरफेस का योग सात होता है। अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है भाई, यदि एक यह एक मानक पासा हो तब पाँच के विपरीत में क्या होगा? तो पाँच के विपरीत में क्या होगा, दो होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये एक मानक पासा है। तो आपका आप ऑप्शन हो गया ए सही। तो अब आपको समझ में आ गया होगा, जो मानक पासा वाला है वो आपके दिमाग में अच्छे से बैठ गया होगा कि अपोजिट सरफेस का योग सात होता है तो वो एक मानक पासा है। अब आपसे अगर मानक पासे पे कोई भी क्वेश्चन पूछ ले एग्जाम में, आप दो से तीन सेकंड में आसानी से अपने जो है आंसर कर पाएंगे, है ना। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न क्या है भाई, छः के विपरीत क्या है, what is opposite to six. छः के विपरीत में क्या है? अब बताइए छः के विपरीत में क्या है। छः के विपरीत में एक होगा क्या, ऑप्शन सी।
नहीं। क्यों नहीं हो सकता? एक नहीं है। क्यों नहीं हो सकता भाई? तो आप कहेंगे अभी तो आपने बताया कि अपोजिट सरफेस का योग सात होता है, लेकिन वो किस में होता है? वो होता है मानक पासे में। पिछले जो दो क्वेश्चन है उसमें बोला गया था कि यह है एक मानक पासा है, लेकिन यहाँ पर नहीं बोला गया कि यह एक मानक पासा है। तो हम अपनी मर्जी से नहीं मान सकते कि ये एक मानक पासा होगा। ये एक जनरल DICE भी हो सकती है, मानक पासा भी हो सकता है, लेकिन जब तक हमसे बोला ना जाए एग्जाम में तब तक हम अपनी मर्जी से नहीं मानेंगे। उसको उसको देखेंगे कि मानक है या जनरल है, और उसकी पहचान क्या है कि अपोजिट सरफेस का योग सात है तो एक मानक पासा हुआ, और नहीं है तो वो एक जनरल DICE हुई। तो अब जब यहाँ पर देखते हैं छः के विपरीत में क्या होगा, तो छः के विपरीत में भाई क्या हो सकता है? छः के विपरीत में हो सकता है हमारे पास दो हो सकता है, चार हो सकता है और एक हो सकता है। कैसे? छः के विपरीत में ना तो तीन होगा और ना पाँच होगा, है ना। एक से छः तक की संख्याएं अंकित है, ये दिया जाएगा आपको। तो ना तो होगा दो, ना होगा चार और ना वो, ना तो होगा तीन और ना होगा पाँच। छः के विपरीत में क्या हो सकता है? दो, चार, एक। हमने पहले भी अभी पीछे देखा था ना जो वन फिगर वाले क्वेश्चन में कि भाई तीन और पाँच क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि दो अपोजिट सरफेस ना तो एक साथ दिखाई देंगी और ना एक साथ छिपेंगी, इसीलिए ना तो तीन होगा ना पाँच होगा, ये तो हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है। लेकिन दो, चार, एक में से कुछ भी हो सकता है। तो फिर ये ऑप्शन गलत हो गया, ये ऑप्शन गलत हो गया, ये ऑप्शन गलत हो गया। हमारा ऑप्शन क्या हुआ? बी सही हुआ। आया समझ में? अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है क्या, दो के विपरीत क्या होगा? What is opposite to two. दो के अपोजिट में क्या होगा? ये हमारे पास एक है, ये तीन है और पाँच है। अब हमें बताना है दो के अपोजिट में क्या होगा। तो सेम फंडा है, इसे भी कैसे बता देंगे भाई? दो के अपोजिट में बताना है तो दो के अपोजिट में क्या क्या हो सकता है? हमारे पास हो सकता है एक हो सकता है, पाँच हो सकता है या तीन हो सकता है। क्यों? दो हमें दिखाई तो दे नहीं रहा, मतलब छिपा हुआ होगा, और जो छिपा हुआ है तो दो अपोजिट सरफेस ना तो एक साथ दिखाई देंगी ना छिपेंगी, मैंने आपको बताया था। तो वो जो अगर दो छिपा हुआ है तो इसके विपरीत वाले हमें दिखाई दे रहे हैं, या तो एक होगा या तीन होगा या पाँच होगा, लेकिन हम डेफिनेट नहीं बता सकते कि भाई दो के विपरीत में एक ही होगा या पाँच होगा या तीन होगा। इतना कह सकते हैं या तो एक होगा या पाँच होगा या तीन होगा। समझ में आया होगा। अब अगला प्रश्न देखते हैं। तो टाइप हमारा जो बंद था वो कंप्लीट हो गया। क्या? जब हमसे एक फिगर देकर DICE की एक पोजीशन देकर क्वेश्चन पूछा जाए, उसमें हमने मानक जो पासा है वो भी देख लिया और जनरल DICE है वो भी देख ली, और जो वन फिगर वाले क्वेश्चन है उससे हम डेफिनेट अपना आंसर नहीं निकाल सकते कि हाँ भाई किसी संख्या के अपोजिट में ये डेफिनेट होगा, ऐसे हम डेफिनेट आंसर नहीं कर सकते। अब हमारे पास है टाइप टू।
जब एक पासे की दो स्थितियां दी गई हों और उसमें भी टाइप वन, जो टाइप टू था उसमें भी टाइप वन, जब नो कॉमन, कोई भी जो फलक है हमारा कॉमन ना हो, तब देखते हैं कि इस प्रकार के क्वेश्चन कैसे करते हैं अगर हमारे एग्जाम में आए। तो जो नो कॉमन वाला केस होता है वो सेम वैसा ही है जो हमने अभी पीछे किए हैं वन फिगर वाले, जो पहले हमने अभी चार क्वेश्चन किए हैं, ये क्वेश्चन भी सेम ऐसे ही सॉल्व होता है। तो आप देख लेते हैं भाई पाँच के विपरीत में क्या होगा। पाँच के विपरीत में बताना है, दो हमें एक ही पासे की अलग अलग स्थितियां दी गई हैं, हमें पाँच के विपरीत में बताना है। तो पाँच के विपरीत में दो तो हो नहीं सकता, चार हो नहीं सकता, हो क्या सकता है? तो पाँच के विपरीत में हमारा हो सकता है या तो छः होगा या एक होगा या होगा हमारे पास तीन। क्यों? क्योंकि पाँच के साथ दो चार क्यों नहीं होगा? इसलिए नहीं होगा क्योंकि पासे की जो अपोजिट सरफेस है ना तो एक साथ दिखाई देंगी और ना एक साथ छिपेंगी, है ना। तो इसलिए पाँच के अपोजिट में या तो छः हो सकता है या एक हो सकता है या तीन हो सकता है, लेकिन डेफिनेट नहीं बता सकते हम इसमें। तो हमारा जो आंसर होगा या तो छः होगा या एक होगा या तीन होगा। इसलिए मैंने आपको बताया कि इसमें भी हम डेफिनेट आंसर नहीं बता पा रहे, तो इसलिए ये नो कॉमन वाला जो केस है वो वन फिगर वाला जो हमने क्वेश्चन किए हैं उसी के जैसा होता है, उसी की तरह हमें अपना आंसर निकालना होता है। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं इस पर। What is opposite to three, तीन के विपरीत में क्या है। अब यहाँ पर दो हमें अलग-अलग आकृति दी गई हैं और कोई भी इनमें कॉमन नहीं है, एक दो तीन चार पाँच छः, कोई भी सतह कॉमन नहीं है, नो कॉमन वाला केस है, है ना। तो अब हमसे तीन के विपरीत निकलवा रहा है, तो तीन के विपरीत ना तो भाई हमारे पास होगा एक, ना होगा दो। समझ में अब तो आ गया होगा ना कि तीन के विपरीत में एक और दो क्यों नहीं होगा। तो क्या क्या हो सकता है, तीन के विपरीत में हमारे पास हो सकता है चार, हो सकता है पाँच, हो सकता है छः। तो तीन के विपरीत में चार पाँच छः में से कुछ भी हो सकता है, तो ऑप्शन डी हमारा सही हो गया। अब चीज़ें समझ में आ रही होंगी आपको। अब आगे देखते हैं आगे क्या है भाई। अब टाइप टू का ही जो सेकंड वाला पार्ट था, अभी तो पहले हमने किया, इससे जो पहला क्वेश्चन था टाइप टू का नो कॉमन वाला केस, अब है टाइप टू का सेकंड वाला, जब एक सतह हमारी कॉमन हो। तो यही है, जब एक पासे की दो स्थितियां दी गई हो और एक कॉमन हो, वन कॉमन वाला केस। तो अब जैसे हमें दो स्थिति दी गई है तो यहाँ पर कॉमन क्या है भैया, तीन वाली सतह कॉमन है, दोनों में तीन कॉमन है, है ना। तो ये जो दो आकृति है उसमें तीन कॉमन है, एक संख्या कॉमन हो गई, तो ये हमारा सेकंड टाइप है। अब आपसे इसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भाई एक के विपरीत में क्या होगा, पाँच के विपरीत क्या होगा, तीन के विपरीत क्या होगा। तो वन कॉमन वाले में अब देखते हैं कि हम विपरीत वाला कैसे निकालते हैं। ये सबसे इम्पोर्टेंट जो है टाइप है आपके एग्जाम के लिए, क्योंकि जब हमसे दो से ज़्यादा आकृति देकर, तीन चार आकृति देकर पूछा जाएगा, तब ये वाला जो टाइप है नो वन कॉमन वाला, ये आपको बहुत हेल्प करेगा। क्यों हेल्प करेगा? क्योंकि वन कॉमन वाले से हम डेफिनेट आंसर निकाल पाते हैं। अब देखते हैं भाई कि इनके अपोजिट वाले हम कैसे निकालते हैं। तो इसे निकालने का एक बहुत ही आसान तरीका है क्या, जो भी कॉमन वाला हो उसे ऊपर नीचे लिख लो। जैसे यहाँ पर हमने लिख लिया, जो भी कॉमन वाला हो उसे ऊपर नीचे लिख लो। जैसे यहाँ पर तीन था पहले में और सेकंड में भी तीन था। अब या तो क्लॉकवाइज चलो घड़ी की दिशा में या घड़ी की विपरीत दिशा में। जैसे कि अगर हम घड़ी की दिशा में देखें तो इधर चलना पड़ेगा, ऐसे ही यहाँ पर ऐसे चलना पड़ेगा। तो या तो हम घड़ी की दिशा में चलें या फिर घड़ी की विपरीत दिशा में चलें। लेकिन अगर हम पहली आकृति में घड़ी की दिशा में चले, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चले, तो सेकंड आकृति में भी हमें क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलना होगा, तभी हमारा आंसर सही आएगा। पता चले कि हम पहली आकृति में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम गए और सेकंड वाली आकृति में हम एंटी क्लॉकवाइज में घूम गए, तब आपका आंसर गलत हो जाएगा। आंसर आपका आ जाएगा कि चाहे आप क्लॉकवाइज में घूमे चाहे एंटी क्लॉकवाइज में, पर जो एक्शन आपने एक में लगाया है सेम वही दूसरी आकृति में लगाना होगा। तो हम कॉमन वाली संख्या को पकड़ लेते हैं और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमते हैं। तो तीन से क्लॉकवाइज चले कितना आया, पाँच। ऐसे ही पाँच से क्लॉकवाइज चले तो क्या आया, एक। अब एक से आगे चलेंगे तो तीन रिपीट हो जाएगा, है ना। इसी प्रकार से सेकंड वाली जो है हमारी आकृति, उसमें हम तीन से क्लॉकवाइज चले तो क्या आया हमारे पास, दो। ऐसे ही दो से क्लॉकवाइज चले तो क्या आया हमारे पास, चार। तो ये जो संख्याएं हैं यही एक दूसरे के अपोजिट हैं। एक के अपोजिट में चार, पाँच के अपोजिट में दो और तीन के अपोजिट में बची हुई संख्याएं। क्यों? क्योंकि एक DICE पे एक से छः तक की संख्याएं अंकित होती हैं, वो आपको लिख के भी देगा एग्जाम में। तो बची हुई संख्या क्या हुई वही हमारे पास, वो हुई छः। तो एक के अपोजिट में चार, पाँच के अपोजिट में दो और तीन के अपोजिट में छः। तो इस प्रकार से हम वन कॉमन वाला जो है क्वेश्चन उसका आंसर निकालते हैं और इससे डेफिनेट आंसर निकलते हैं हमारे। तो अब आगे देख लेते हैं कि भाई क्वेश्चन कैसे कैसे पूछे जाएंगे इससे। जैसे यह है कि what is opposite to one, एक के विपरीत में क्या होगा। अब हमने देखा कि दो आकृति हैं, क्या कॉमन दिखाई दे रहा है, कोई दिख रहा है ना कॉमन, क्या यहाँ पर तीन दिखाई दिया कॉमन। अब हमसे एक के अपोजिट में पूछा है तो एक के अपोजिट निकालने का वही तरीका, तीन से क्लॉकवाइज चले, ऊपर नीचे लिख लिया दोनों की कॉमन वाली संख्या को, तीन से क्लॉकवाइज चले पाँच, पाँच से क्लॉकवाइज चले एक, लिख लिया। इसी प्रकार सेकंड आकृति में क्लॉकवाइज चले दो, और क्लॉकवाइज चले चार, तो अब बची हुई है छः, वो होगी तीन के अपोजिट। तो हमसे पूछा गया है एक के विपरीत क्या होगा, तो एक के विपरीत क्या होगा, एक के विपरीत होगा चार, तो ऑप्शन डी सही हो गया। आया होगा समझ में। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है चार के विपरीत क्या है, what is opposite to four. Four के अपोजिट बताना है, फोर के अपोजिट क्या होगा। तो अब देखिए यहाँ पे क्या कॉमन है, क्या कॉमन दिखाई दे रहा है हमें, तो यहाँ पे कॉमन है चार, चार वाला कॉमन है। तो हमें अब अपोजिट निकालना है किसके, चार के ही अपोजिट निकालना है। तो क्या तरीका होगा भाई, कॉमन वाली को ऊपर नीचे लिख लो। अब पहली आकृति में क्लॉकवाइज चले तो आया हमारे पास तीन, तीन से क्लॉकवाइज चले तो क्या आया हमारे पास पाँच। ऐसे सेकंड वाली में चार से क्लॉकवाइज चले क्या आया छः, और छः से क्लॉकवाइज चले क्या आया दो। तो और बची हुई जो संख्या है वो क्या हुई एक, तो वो हो गई चार के अपोजिट। तो ऑप्शन बी हमारा सही हो गया, निकल गया ना बहुत जल्दी। और दूसरा तरीका क्या हो सकता है, ये तो हमारा मतलब हमारा जो है मेथड हो गया भाई कि इस तरह से हम निकालते हैं, लेकिन अगर हम ऑप्शन एलिमिनेशन को देखें अपने, तो कैसे कर सकते हैं इसे हम। ऑप्शन एलिमिनेशन को इस प्रकार से हम लगा सकते हैं भाई, जैसे कि चार के विपरीत ना तो तीन होगा ना पाँच होगा, तीन तो नहीं होगा ना। इसी प्रकार से चार के विपरीत ना तो दो होगा ना छः होगा, बचा क्या हमारे पास है, तब भी हमने निकाल दिया, ये करने की ज़रूरत नहीं है। अब मैंने ये कैसे बता दिया आपको कि भाई चार के विपरीत ना तो तीन होगा ना पाँच होगा और ना चार के विपरीत दो होगा और छः होगा। तो हमने पीछे अभी देखा था, कई बार मैं आपको बता चुका हूँ कि अपोजिट वाली सरफेस ना तो एक साथ दिखाई देंगी और ना एक साथ छिपेंगी। मैंने बोला था ना कि ये आपको आगे क्वेश्चन में बहुत हेल्प करेगा, ऑप्शन एलिमिनेशन में बहुत हेल्प करेगा। तो चार के हमसे विपरीत पूछा है, तो चार के विपरीत भाई ना तो तीन होगा ना पाँच होगा, क्योंकि एक साथ दिखाई दे रहे हैं। तो हमारा ऑप्शन क्या था, ऑप्शन तीन वाला जो था डी, वो हमारा कट हो गया। तो ये तो भाई हमारा हो ही नहीं सकता, तीन तो हो ही नहीं सकता चार के अपोजिट। ऐसे ही अगर हम दूसरी आकृति देखें तो ना तो दो हो सकता ना छः हो सकता। अब हमारे क्या है, ऑप्शन सी दो और ऑप्शन ए ए, तो ये नहीं हो सकते। बचा हमारे पास क्या ऑप्शन ए, तो यही होगा एक के अपोजिट। और हमने निकाल के भी देख लिया कि हाँ भाई चार के अपोजिट एक ही आ रहा था। तो इस तरह से भी हम अपने क्वेश्चन कर सकते हैं। हमें सारी अप्रोच पता होनी चाहिए, क्यों, हमें एग्जाम में अपना टाइम बचाना है, कैसे भी करके टाइम बचाना है और जल्दी से अपने क्वेश्चन का आंसर करना है। तो सारे तरीके आपको पता होना ज़रूरी है। अब ये हुआ अगला क्वेश्चन। आगे के क्वेश्चन जो हैं, हमने दो टाइप के हमने क्वेश्चन कर लिए।
पहला तो था हमारे पास जब हमें एक फिगर देकर क्वेश्चन पूछा जाए, और सेकंड टाइप था जब हमारे पास दो फिगर देकर क्वेश्चन पूछा जाए। तो सेकंड फिगर को हम कर रहे थे, सेकंड टाइप जो था कि उसमें हमने नो कॉमन वाला केस समझ लिया और वन कॉमन वाला केस समझ लिया, दो केस समझ लिए। अब हमारे पास है जब टू कॉमन हो तो उससे आगे के टू कॉमन वाले और जो अगले हैं जब दो से ज़्यादा फिगर देकर क्वेश्चन पूछा जाए या फिर ओपन DICE हो या लैंग्वेज बेस्ड वाले जो क्वेश्चन हैं, इन्हें हम कल की क्लास में अपना पढ़ेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।